तो फ्रेंड्स, मैं Vinay Sengar आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल money matters में। आप सभी दोस्तों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप शेयर मार्केट में अपने पैसे को सेव कर सकते हैं और सही stock चुनने में आपकी मदद होगी इस शेयर, इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी दोस्तों से निवेदन है कि प्लीज़ अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर और लाइक करना भी ना भूलें, ताकि मैं इसी तरीके से और भी मोटिवेशनल वीडियो शेयर मार्केट के ऊपर बनाता रहूं और आपको मिलते रहें। और बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें ताकि सबसे पहले मेरे वीडियो आपको मिले। तो जैसा कि सभी जानते हैं कि शेयर मार्केट बहुत ही अनसर्टेन मार्केट होता है। यहाँ पर लोग निवेश तो करना चाहते हैं और वो ये भी जानते हैं कि जो यहाँ पे equity market में जो रिटर्न होता है वो फिक्स डिपॉजिट या पीएफ या अदर जो भी इंस्ट्रूमेंट मार्केट में अवेलेबल है उनसे कहीं ना कहीं ज़्यादा होता है। पर वो ये नहीं जानते हैं कि किस तरीके से equity market में, शेयर मार्केट में निवेश किया जाए और किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा गेन किया जा सकता है, किया जाए। तो, तो दोस्तों इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि किस तरीके से आप सही stock चुनें। तो आपको सही stock चुनने में इस वीडियो के माध्यम से मदद मिलेगी। नंबर एक, जो गोल्डन रूल है, किसी भी stock को चुनने से पहले आपको उस stock के बारे में या उस कंपनी के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करनी है। अगर कोई आपको टिप देता है, आपने देखा होगा कि जैसे मैं मार्केट में निवेश कर रहा हूँ तो मैं आपको बताऊंगा कि आप इस डीएलएफ का शेयर खरीद लीजिए, डीएलएफ का शेयर चढ़ने वाला है। तो इस तरीके के जो भी मार्केट में बोगस न्यूज़ वगैरह चलती हैं या फिर कोई बोलता है नहीं ये होने वाला है वो होने वाला है इसलिए मार्केट खरीद में ये शेयर खरीद लीजिए, तो इस तरीके से इन न्यूज़ के ऊपर आपको ध्यान नहीं देनी है। कोई भी गॉसिप चल रही है नहीं देनी है। कोई एसएमएस या कोई कॉल आपके पास आता है किसी सर्टेन शेयर को बाई करने के लिए, इस तरीके की टिप्स के ऊपर कोई भी शेयर नहीं खरीदना। जो भी खरीदना उस शेयर के ऊपर आपको पक्का रिसर्च सही से करनी है। और रिसर्च में सबसे पहले आपको क्या देखना है, एक जो थ्री प्रिंसिपल्स होते हैं वो आपको ध्यान देने हैं। नंबर एक, कंपनी का cash flow, cash flow sheet जो स्टेटमेंट होता है वो पक्का आपको देखना है कि कंपनी को कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, और उसके बाद जो प्रॉफिट और लॉस आ रहा है वो बाकी उसके बाद जो बचा हुआ पैसा है उसको डिविडेंड इत्यादि में कहाँ कहाँ पे कर रही है, तो ये आपको cash flow उसका पक्का चेक करना है। क्योंकि होता क्या है, कई कंपनियों की सब्सिडरी कंपनी भी होती हैं और वो उसमें अपने जो भी गेन होता है वो सब्सिडरी कंपनी में शो कर देती है। सब्सिडरी कंपनी का गेन आपके जो इसकी मेन कंपनी होती है, जो मार्केट में लिस्टेड कंपनी होती है, उसमें शो कर देती है। तो इस तरीके से मिसमैच होता है। cash flow बहुत जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है चेक करना। नंबर दूसरा, बैलेंस शीट। अगर हो सकता है आप कंपनी के बारे में आपको बैलेंस शीट आपको कहाँ मिलेगी तो आपको मैं बता देता हूँ। जब भी आप किसी शेयर के ऊपर शेयर को अगर गूगल पे भी आप क्लिक करेंगे तो उसकी बैलेंस शीट को क्लिक करेंगे, बैलेंस शीट आपके पास आ जाएगी।
तो बैलेंस शीट हो सकता है हर किसी को पढ़ना ना आता हो, पर मोटा मोटा आप तो ये तो देख ही सकते हैं कि कंपनी ने जो प्रॉफिट दिया है पिछले चार पाँच सालों में या रिटर्न क्या कैसा है, तो आप उस बैलेंस शीट में थोड़ा बहुत तो देख ही सकते हैं। नंबर तीसरा होता है इनकम स्टेटमेंट। इनकम स्टेटमेंट भी बहुत ज़रूरी है। अगर कंपनी को कोई इनकम ही नहीं है तो वो आपको प्रॉफिट कैसे देगी? तो इनकम स्टेटमेंट ये चीज़ें देखना, ये थ्री थ्री प्रिंसिपल होती है, गोल्डन रूल भी होते हैं किसी कंपनी के बारे में जानने के लिए। तो आपको सही stock चुनने में ये तीन गोल्डन रूल जो है, थ्री प्रिंसिपल मदद करते हैं। अगर दूसरी, अगर आपको मैं बताऊं कि क्या है, तो दूसरे में दूसरी चीज़ होती है कि आप कभी भी जो मार्केट है उसको फैक्ट चेक कीजिए। कंपनी के फैक्ट्स चेक करने के लिए बहुत ही चीज़ें आपके पास अवेलेबल हो जाएंगी, जैसे कि कंपनी का मार्केट कैप क्या है, डिविडेंड यील्ड क्या है। डिविडेंड यील्ड से अगर आपको मतलब अगर समझना चाहते हैं तो वो कितना डिविडेंड पे कर रही है। जो कंपनी कंटिन्यूसली डिविडेंड पे कर रही है और अच्छा डिविडेंड दे रही है तो इसका मतलब होता है कि उसकी बैलेंस शीट मजबूत है और कंपनी अच्छी है। नंबर तीसरी जो चीज़ है कंपनी का आपको देखना है डेट। ये भी आपको जब कंपनी के ऊपर अगर कोई डेट होगा तो अगर तो आप ये समझ लीजिए कि कंपनी की जो भी इनकम होगी वो डेट में ही चली जाएगी, तो ना तो वो कंपनी डिविडेंड पे कर पाएगी। और इस तरीके के जिसमें जिसके ऊपर ज़्यादा डेट होता है उस कंपनी का stock बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल होता है और इस तरीके के स्टॉक्स में पैसा नहीं लगाना चाहिए। ये मेरी अपनी ओपिनियन है। और मैं आपको बताता हूँ, जब भी आप अपना पोर्टफोलियो बनाएं तो उसको डाइवर्सिफाई अवश्य करें। आपको बता देता हूँ कि अगर आपने निफ्टी का नाम या bse सेंसेक्स का नाम सुना होगा तो सेंसेक्स में तीस कंपनियां होती हैं bse की, और निफ्टी में पचास कंपनियां, फिफ्टी निफ्टी फिफ्टी बोलते हैं, निफ्टी में पचास कंपनी एनएससी की होती हैं। तो ये जो कंपनियां हैं ये भी सेक्टर्स वाइज होती हैं, बारह सेक्टर्स से चुनी हुई अच्छी अच्छी कंपनियां होती हैं। तो उन कंपनियों के ऊपर आप पैसा लगा सकते हैं। तो आपको बताता हूँ, इसी तरीके से आप भी अपना जो पोर्टफोलियो है हमेशा डाइवर्सिफाई रखें। कुछ आप फार्मा सेक्टर की कंपनी उठा लें, कुछ बैंकिंग सेक्टर की सेक्टर की उठा लें, कोई जो है रियल्टी की है, इसी तरीके से मेटल सेक्टर, मतलब अपना हमेशा पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई रखें जिससे कि आपका रिस्क कम हो सके। और अगला अगर मैं आपको बताऊं कि ये देखा ये जाता है कि बहुत से लोग होते हैं कि अपना बना तो लेते हैं पोर्टफोलियो, पर वो ये देखते हैं कि कंपनी ने क्या, जैसे मैंने ही आपको बताया कि आप निफ्टी फिफ्टी, तो आपने क्या करोगे, आपने किसी भी कंपनी का उठा लिया। अभी मान लीजिए कि आप ले लो पीसी ज्वेलर्स का, आपको मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ। पीसी ज्वेलर्स ने एकदम से कंपनी गिरी थी, उसका रेट करीबन चल रहा था साढ़े तीन चार सौ रुपये, उसके बाद उसका रेट गिर के आ गया था साठ सत्तर रुपये। उसके बाद एक न्यूज़ आई, न्यूज़ के दम पे वो शेयर फिर से डेढ़ सौ के आसपास पहुंचा। तो लोगों ने क्या सोचा कि ये नहीं अच्छा है कि डेढ़ सौ पहुंच गया, ये फिर साढ़े तीन सौ पहुंच जाएगा। तो इस तरीके से, क्योंकि वो प्रेजेंट जो भी नया आ रहा है उसने प्रेजेंट परफॉर्मेंस देखी, ये पचहत्तर से डेढ़ सौ हो गया, पर उसने वो नहीं देखा कि वो साढ़े तीन सौ से पचहत्तर आया था। तो जो इस तरीके से है तो आप करंट में जो परफॉर्मेंस कंपनी की है उसके ऊपर ना जाएं। आप किसी भी कंपनी को देखें, कम से कम उसका तीन साल से पाँच साल का डाटा अवश्य देखें कि कंपनी ने हो सकता है कि इस साल में करंट ईयर में वो लॉस में हो, पर पिछले चार साल में वो फायदे में हो, तो हो सकता है कि फर्स्ट क्वार्टर या सेकंड क्वार्टर के बाद थर्ड फोर्थ क्वार्टर में वो रिकवर करके प्रॉफिटेबल कंपनी हो जाएगी। तो इसलिए हमेशा कंपनी के लॉन्ग टर्म अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो कंपनी को हमेशा ही आप उसके तीन से चार साल के डाटा अवश्य देखें और प्रेजेंट परफॉर्मेंस के ऊपर आप उसके ऊपर निवेश ना करें। मैं आपको बताता हूँ एक एग्जांपल, एल की जो पॉलिसी आई थी दो हज़ार तीन के आसपास में कुछ पॉलिसी आई थी जिनको यूलिप पॉलिसियाँ बोला गया था। उन पॉलिसी में कई जो आपके एल के एजेंट थे उन्होंने मिस सेलिंग की थी। उन्होंने बोला था आप सिर्फ पाँच साल दस दस हज़ार रुपये लगाइए, आपको दस से पंद्रह लाख रुपए मिलेगा। क्योंकि उस टाइम पे जो बूम आ रखा था मार्केट में, उस बूम के अकॉर्डिंग उन्होंने कैलकुलेट करके बता दिया था। क्योंकि वो प्रेजेंट परफॉर्मेंस था एल के यूलिप का, उसके ऊपर उन्होंने बोला, उन्होंने गलत नहीं बोला था, परंतु जब बाद में देखा गया कि उसका जो रिटर्न है तो इवन क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा आपका कमीशन चला गया था एजेंटों के पास, तो आपका जो आपने कॉर्पस दिया था वो भी रिटर्न नहीं आया, इसमें कई लोग फंस गए। तो इस तरीके से ये हमेशा ध्यान देना चाहिए कि आप अगर कोई किसी भी तरीके से कंपनी को देखें तो उसके प्रेजेंट परफॉर्मेंस पे नहीं, उसके कम से कम तीन चार साल के परफॉर्मेंस के को पक्का ध्यान में रखें। और आपको बताता हूँ कि एक साइकिल होता है, अगर किसी भी तरीके से मार्केट में एक साइकिल चलती है कि अगर कोई stock आज की डेट में सौ रुपये में है तो कल वो डेढ़ सौ में जाएगा, डेढ़ सौ के बाद हो सकता है फिर वो सवा सौ में आए, फिर उसके बाद एक सौ पचहत्तर जाएगा, उसके बाद डेढ़ सौ आएगा। तो इस तरीके की जो साइकिल चलती है, इस तरीके के स्टॉक्स को आप देखिए कि एक उसका एक होता है रेजिस्टेंस होता है, वो रेजिस्टेंस ऊपर भी होता है, नीचे के लेवल पे सपोर्ट होता है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस को आप पक्का वॉच कीजिए कि क्या ये जो शेयर आपका जो है वो रेजिस्टेंस को क्रॉस करके आगे जाके फिर सपोर्ट को जो है उसके नीचे तो नहीं जा रहा। अगर इस तरीके से कर रहा है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, सौ से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से one twenty five, one twenty five से one seventy five, one seventy five से वन फिफ्टी, इस तरीके का अगर उसका परफॉर्मेंस रही है तो आप उस तरीके के स्टॉक्स में लगाइए पैसा। पर अगर कोई कुछ स्टॉक्स ऐसे होते हैं कि जो हिलते ही नहीं है, अपनी जगह उन्होंने एक फिट कर रखी है कि 300 से 400 के बीच का। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कोल इंडिया का। कोल इंडिया का एक शेयर ऐसा है कि अगर आप उसका अगर देखेंगे तो उसका एक फिक्स हो रखा है 300 से 400 के बीच में, और वो इसको काफ़ी टाइम से इसी में ही घूम रहा है। तो इस इस तरीके के अगर आपको क्या बोलते हैं शेयर है, इससे बचना चाहिए और हमेशा जो बढ़ रहे हैं शेयर उनके ऊपर निवेश करना चाहिए। एक और बहुत मतलब देखा जाता है कि हम की कोई शेयर गिर गया है उसको खरीद लेना, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। गिरे हुए शेयर को नहीं, बढ़ते हुए शेयर के ऊपर हमेशा बढ़ते हुए या उगते हुए जो कहा जाता है सूरज पे को सलाम किया जाता है, वही यहाँ पे भी होता है। जो बढ़ता हुआ है जो शेयर है उसके ऊपर आप राइडिंग कीजिए। आपने देखा होगा कम ये कई टीवी पे कई एक्सपर्ट भी आपको बोलेंगे कि ये फलाना शेयर है, इसको अगर 150 का ये जो है रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर बढ़ता है तब हम इसको खरीदने की सलाह देंगे। क्यों? उनको भी पता है कि यहाँ इसका रेजिस्टेंस है, यहाँ से बैक मार के फिर वहीं पहुँच सकता है, तो उस तरीके से शेयर में को खरीदने की सलाह नहीं देते उस टाइम पे, बेशक वो 10 से 20 रुपये बढ़ गया हो। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई शेयर गिर गया है बहुत ज़्यादा, हाँ पर कंडीशनल है, अगर एच कोई जैसे मैं आपको बात किया निफ्टी फिफ्टी का, निफ्टी फिफ्टी के शेयर्स आप खरीद सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उन शेयर्स में भी आपको 10 या 20 शेयर आप निफ्टी ट्वेंटी के ट्वेंटी जो है वो शेयर्स ले लीजिए, आपको मिल जाएंगे। तो उन शेयर्स में तो आप खरीदारी कर सकते हैं कि जैसे रिलायंस हो गया और आईटीसी हो गया या एचडीएफसी हो गया, बजाज फाइनेंस, ये share TCS, Infosys, no doubt आप आंख बंद करके इन पे पैसे लगाइए, आपका कॉर्पस कहीं नहीं जाएगा, आपको कभी घाटा नहीं होगा इन शेयर्स में। अगर आप इसको लॉन्ग टर्म भी डाल के छोड़ देते हैं तो ये तो जेम्स शेयर हैं और ये फैमिली जेम्स होने चाहिए। हर किसी के पास कम से कम जो भी शेयर मार्केट्स में निवेश करता है, मेरी समझ में उनके पास 100-100 शेयर इस तरीके के अवश्य होने चाहिए। जैसे अब टीसीएस तो बहुत महंगा शेयर है, 2000 से ऊपर का शेयर है, तो आपको कम से कम 50 या 25 शेयर तो इसके आपको रखिए। ये आप नहीं अपने लिए मत खरीदिए, अपने जो ग्रैंड चिल्ड्रंस हैं उनके लिए खरीद कर डालिए। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि शेयर मार्केट में किस तरीके से सही शेयर चुनना है। और इसी नोट के साथ मैं इस वीडियो को वाइंड अप करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप इस तरीके से मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे अगली वीडियो बनाने में मदद मिलेगी। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है शेयर मार्केट बारे में और कोई क्वेरी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मैं आपके कमेंट्स को बिल्कुल पढ़ता हूं और उनको उनको हर किसी कमेंट को उत्तर देने की कोशिश करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।